Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, इस वीडियो में हम लोग bihar fireman exam के लिए सीएसबीसी के द्वारा वर्ष 2010 से लेकर के 2022 तक में जितने भी history के क्वेश्चन यानी कि इतिहास के प्रश्न पूछे गए हैं उन सबको हम लोग एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, सीएसबीसी जो है ये Bihar police constable, Bihar fireman, Bihar मद्य निषेध सिपाही, बिहार फॉरेस्ट गार्ड, इन सब के एग्जाम कंडक्ट करवाती है। देखिए रिसेंटली जो है बिहार मद्य निषेध कांस्टेबल का पेपर 2022 में कंडक्ट करवाया गया था। तो 2010 से लेकर के 2022 तक में जितने भी history के प्रश्न पूछे गए हैं उन सबको हम लोग एक ही वीडियो में कवर करेंगे। फ्रेंड्स, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी bihar fireman से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ। देखिए फ्रेंड्स, अगर आंसर आपको पता है तो आप आंसर कमेंट बॉक्स में भी देकर के बता सकते हैं। देखिए ये प्रश्न जो था बिहार मद्य निषेध कांस्टेबल का जो अभी रिसेंटली पेपर हुआ है उसमें पूछा गया था। तो देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है ये कब और किस यात्रा से शुरू हुआ था? तो फ्रेंड्स यह डांडी यात्रा से शुरू हुआ था 1930 में। ठीक है फ्रेंड्स, 6 अप्रैल 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ था। दूसरा प्रश्न देख लीजिएगा। दूसरा प्रश्न है कि 100 साल पहले किस देश में नाजी पार्टी स्थापित हुई थी। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 7 तक में जो क्वेश्चन है वे सभी प्रश्न अभी रिसेंटली बिहार मद्य निषेध कांस्टेबल का जो पेपर हुआ था उसमें पूछे गए थे। तो देखिए 100 साल पहले जो था जर्मनी में नाजी पार्टी स्थापित हुई थी। Option number B right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिएगा कि प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था। तो प्रथम विश्व युद्ध जो था ये 1914 में स्टार्ट हुआ था। Option number B right answer हो जाएगा। अच्छा, द्वितीय विश्व युद्ध कब स्टार्ट हुआ था, जरा आप कमेंट करके मुझे बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 4। और फ्रेंड्स इससे पहले मैंने आपको ज्योग्राफी का क्वेश्चन कवर करा दिया था, ठीक है, 2010 से लेकर के 2022 तक में जो भी सीएसबीसी के द्वारा ज्योग्राफी के प्रश्न पूछे गए थे उनको मैंने कवर करवा दिया था आपको। लेनिन का उत्तराधिकारी कौन था? तो फ्रेंड्स ये स्टालिन था। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हड़प्पा के किस स्थल से जलाशय के प्रमाण मिले हैं। तो फ्रेंड्स ये कहाँ से मिले हैं? ये मिले हैं धौलावीरा से। ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, धौलावीरा से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि अमेरिका की खोज किसने की? तो अमेरिका की खोज किया था किसने? कोलंबस ने। Option number B right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद आंदोलन से संबंधित है?
तो ये कौन थे फ्रेंड्स? नेल्सन मंडेला थे। क्वेश्चन नंबर सेवन का right answer option number D हो जाएगा, नेल्सन मंडेला। फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट देख लीजिए कि तंजौर के राज राजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो फ्रेंड्स इसका निर्माण जो है राजराज प्रथम ने करवाया था। राजराज प्रथम जो था यह चोल वंश का शासक था और ये जो राजराजेश्वर शिव मंदिर है इसको बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। राजराज प्रथम शैव धर्म का अनुयायी था। और देखिए चोल वंश की स्थापना किसने किया था? तो विजयालय ने किया था। किसने किया था? विजयालय ने किया था। राजधानी कहाँ थी चोलों की? तो ये तंजौर थी, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिएगा कि दिल्ली के किस सुल्तान ने स्वयं को नियायती खुदाई कहा था? तो देखिए ये कहा था बलबन ने। Option number C right answer हो जाएगा। बलबन जो था सुल्तान को पृथ्वी पर अल्लाह का प्रतिनिधि मानता था, ठीक है। चलिए, और इसने लौह एवं रक्त की नीति अपनाई थी अपने विरोधी के प्रति। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, और बलबन गुलाम वंश का शासक था। गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहाँ आयोजित किया गया था? ठीक है, बताइए। तो गुट निरपेक्ष आंदोलन इसको अंग्रेजी में कहा जाता है नाम, यानी कि नॉन अलाइंड मूवमेंट। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए बेलग्रेड में 1961 में इसका पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। Option number C right answer हो जाएगा। और इस सम्मेलन में विश्व के 25 देशों ने हिस्सा लिया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि मुगल बाद मुगल काल में खाली स्थान दिया गया, उत्तर पश्चिम भारत का एक महत्वपूर्ण हस्तशिल्प उत्पादन और वितरण केंद्र था। तो ये कौन सा था फ्रेंड्स? ये लाहौर था। ध्यान रखेंगे, मुगल काल में लाहौर उत्तर पश्चिम भारत का एक महत्वपूर्ण हस्तशिल्प उत्पादन और वितरण केंद्र था। उसके बाद देखिए हड़प्पा के लोग किस धातु का उपयोग नहीं जानते थे? तो लोहा का, ये आपको पहले से ही पता होगा। आंसर अगर पता है तो कमेंट करते चलिए। निम्न में से किस यूरोपीय जाति को इंडोनेशिया में प्रभुत्व जमाने में सफलता मिली थी? तो यह थे कौन? तो ये डच थे। Option number D right answer हो जाएगा। अच्छा, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो 1602 ईस्वी में हुई थी। इसको भी आप साथ साथ ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की? तो देखिए सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा जो थी यह 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडोनाल्ड ने किया था। Option number C right answer हो जाएगा। और इसके अनुसार दलितों को हिंदुओं से अलग मानकर उन्हें अलग प्रतिनिधित्व देने की बात कही गई और दलित वर्गों के लिए अलग निर्वाचन मंडल का प्रावधान भी किया गया। इससे गांधी जी जो थे वो नाराज हो गए और उन्होंने आमरण अनशन शुरू किया था। और आपको याद होगा कि इसी के चलते गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में पूना समझौता हुआ था, पूना पैक्ट। 24 सितंबर 1932 को पूना पैक्ट हुआ था। इसको भी आप साथ साथ ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है?
तो जो यह स्थल है उसका नाम है आहड़। ठीक है, कालीबंगन जो है ये कहाँ है? तो कालीबंगन राजस्थान में है, राखीगढ़ी हरियाणा में है, सुरकोतदा गुजरात में है। आहड़ जो है यह सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है। उसके बाद देखिएगा कि ड्रैकन के कानून किस सभ्यता से संबंधित है? तो यह जो सभ्यता है इसका नाम है ग्रीस यानी कि यूनान। Option number B right answer हो जाएगा ड्रैकन के कानून। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने किसे बंगाल का गवर्नर यानी कि प्रशासक नियुक्त किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था अली मर्दान को। ऑप्शन नंबर सी जो होगा राइट आंसर हो जाएगा अली मर्दान। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए दिल्ली में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह जफर को कहाँ निर्वासित किया गया था? अंतिम मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफर और इनको निर्वासित किया गया था Rangoon. Option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए जूते हुए खेत के प्रमाण सिंधु सभ्यता के किस स्थल से मिला है बताइए। तो फ्रेंड्स ये जो मिला है कहाँ से मिला है? तो ये लोथल से मिला है। ठीक है फ्रेंड्स, लोथल जो था ये सिंधु नदी सभ्यता का एक बंदरगाह था यानी कि डॉकयार्ड था। यह भोगवा नदी के तट पर स्थित है और भोगवा नदी के तट पर यह गुजरात में है, सब ध्यान रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 देखिए कि निम्न में से किसे, किसने कहा था कि इतिहास वर्ग संघर्ष की कहानी है? तो ये किसने कहा था फ्रेंड्स? यह कहा था कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स की दो पुस्तक याद रखना है, दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि आयुर्वेद के महान विद्वान चरक किसके शासनकाल से संबंधित थे? तो ये चरक जो थे ये कनिष्क के शासनकाल में रहते थे। चरक संहिता इनकी रचना है, याद रखेंगे चरक संहिता। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए निम्न में से कौन नाजीवाद का संस्थापक था? तो नाजीवाद के बारे में अभी हम लोगों ने देखा है, देखिए प्रश्न रिपीट भी हो गया है। नाजीवाद जो था इसका संस्थापक हिटलर था, एडोल्फ हिटलर, और इसका स्थापना जर्मनी में हुई थी। और फांसीवाद यानी कि फॉसिज्म, इसका स्थापना इटली में हुई थी, मुसोलिनी ने किया था। ठीक है, बेनिटो मुसोलिनी। उसके बाद देखिएगा कि गुट निरपेक्षता की विदेश नीति के जन्मदाता कौन थे? तो देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू, राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि लीग ऑफ नेशंस कब अस्तित्व में आया? तो लीग ऑफ नेशंस जो था यह अस्तित्व में आया 10 जनवरी 1920 को। ये याद रखेंगे फ्रेंड्स। देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। अभी देखा आपने कि बिहार मद्य निषेध का जो पेपर हुआ था उसमें विश्व के इतिहास से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए थे। उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? तो उलगुलान विद्रोह मुंडा विद्रोह को कहा जाता है, बिरसा मुंडा संबंधित थे। Option number D right answer हो जाएगा। छोटा नागपुर पहाड़ी क्षेत्र में यह आंदोलन हुआ था।
निम्नलिखित में से कौन सा एक उपनिवेशवाद के उदय का अत्यधिक उपयुक्त कारण है? तो सबसे उपयुक्त कारण जो पूछा गया है वो आपका क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा औद्योगिक विकास। ऑप्शन नंबर इसका ये जो होगा राइट आंसर हो जाएगा औद्योगिक विकास। और देखिए औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सर्वप्रथम इंग्लैंड में हुई थी। क्यों हुई थी? तो क्योंकि उपनिवेशों और कच्चे मालों की अधिकता थी वहाँ पर, और सूती कपड़ा के उद्योग से औद्योगिक क्रांति स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता की अत्यधिक मोहरें निर्मित हैं। तो ये मोहरें जो हैं ये बनी थी सेल खड़ी से। सेल खड़ी जो होता था एक चिकनी और मुलायम पत्थर होता था, ठीक है, सेल खड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि गौतम बुद्ध ने धर्म चक्र परिवर्तन कहाँ से आरंभ किया था? तो देखिए इन्होंने पहला उपदेश दिया था सारनाथ में और इसी को धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा चित्र लियोनार्डो दा विंची द्वारा नहीं बनाया गया है? तो देखिए इसमें से लास्ट सपर, मोनालिसा और वर्जिन ऑफ रॉक्स जो है यह लियोनार्डो की प्रसिद्ध कृति है। लास्ट जजमेंट जो है यह माइकल एंजेलो की कृति है। किसकी है? माइकल एंजेलो की। तो ध्यान रखेंगे माइकल एंजेलो की। बाकी लास्ट सपर, मोनालिसा और वर्जिन ऑफ रॉक्स ये लियोनार्डो दा विंची की है। तो right answer option number D हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तिलक ने लिखी है? तो तिलक ने जो पुस्तक लिखी है इसमें से गीता रहस्य है। इंडिया इन ट्रांजिशन लिखा है किसने? मानवेंद्र नाथ राय ने, यानी कि एम एन राय ने लिखा है। इसके बाद गोखले माई पॉलिटिकल गुरु महात्मा गांधी ने लिखा है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? तो फ्रेंड्स यह बुलाई गई थी पाटलिपुत्र में। उस समय अशोक का शासनकाल था। पहला बौद्ध संगति जो था यह अजातशत्रु के समय राजगृह में बुलाई गई थी। दूसरा वैशाली में कालाशोक के समय, तीसरा पाटलिपुत्र में अशोक के समय, चौथा कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट, देखिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट यह भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी थी। मार्ले मिंटो जो रिपोर्ट थी यह भारतीय परिषद 1909 का आधार बनी थी, इसको भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि 1919-20 के दौरान दरभंगा राज में किसान आंदोलन का नेता कौन था? तो दरभंगा राज में किसान आंदोलन के जो नेता थे ये कौन थे? तो स्वामी विधानंद थे। दरभंगा राज पूछा गया, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिएगा कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित में से कौन राज्य के करों की वसूली के जिम्मेदार था? तो ये कौन था फ्रेंड्स? ये समाहर्ता था। Option number A right answer हो जाएगा। कर्मांतिक जो होता था यह उद्योगों एवं कारखानों का अध्यक्ष होता था। राजकीय कोष का अध्यक्ष जो है ये सन्निधाता कहलाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सत्यशोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? सत्यशोधक समाज की स्थापना जो है 1873 में ज्योतिबा फूले ने किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वामी दयानंद सरस्वती के विचार जिस पुस्तक में प्रकाशित हैं उसका नाम क्या है? तो देखिए उसका नाम है Satyarth Prakash. Option number D right answer हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी। वेदों की ओर लौटो का नारा इन्होंने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्न में से कौन सा युग में गलत सुमेलित है? तो देखिए कुंवर सिंह जो थे ये बिहार से इन्होंने नेतृत्व किया था, लक्ष्मीबाई झांसी से, नाना साहब जो थे ये अवध से नहीं किए थे, ये कानपुर से किए थे। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे ये अवध से नहीं कानपुर से किए थे। अवध से किसने किया था? तो बेगम हजरत महल ने किया था। मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद से ये सही दिया गया। तो right answer option number C सुमेलित नहीं है। उसके बाद देखिएगा कि वास्को डिगामा ने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी, तो ये कब किया था? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। ठीक है फ्रेंड्स, चौदह सौ अंठानवे सत्रह मई के दिन यह कालीकट पश्चिमी तट पर पहुंचा था। उसके बाद देखिए बिहार में पटना उच्च न्यायालय स्थापित किया गया था, तो तीन फरवरी 1916 हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का संस्थापक था और इसका उत्तराधिकारी जो था आराम शाह। आराम शाह जो था यह एक अयोग्य शासक था और केवल आठ महीने तक इसने शासन किया था। उसके बाद इसकी हत्या कर दिया था किसने? इल्तुतमिश ने, और वह दिल्ली का सुल्तान बना था, यानी कि दिल्ली के सिंहासन पर बैठा था इल्तुतमिश। तो इसका कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी आराम शाह, आराम शाह के उत्तराधिकारी इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्न में से किसने प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो ये किसने किया था? जॉन लॉक ने किया था। Right answer option number A हो जाएगा जॉन लॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इंग्लैंड में किस वर्ष ग्लोरियस रिवॉल्यूशन, हिंदी में इसको गौरवशाली क्रांति कहा जाता है, ये कब हुई थी? तो देखिए 1688 में इंग्लैंड में हुई थी ग्लोरियस रिवॉल्यूशन। पूछा जाए अगर कि ग्लोरियस रिवॉल्यूशन कहाँ हुआ था, तो इंग्लैंड में हुआ था। कब हुआ था? तो 1688 में। अगला प्रश्न देखिएगा कि निम्न में से कौन नकारात्मक स्वतंत्रता के प्रतिपादक थे? तो फ्रेंड्स ये कौन थे? आयशा बर्लिन थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। उसका देखिए फ्रांस में पेरिस कम्यून की स्थापना कब हुई थी? देखिए पेरिस कम्यून जो था यह मजदूरों का एक परिषद था जिसे 1871 में पेरिस में स्थापित किया गया था, पेरिस कम्यून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत में रथ मंदिरों के निर्माता कौन थे? तो यह पल्लव शासक थे। नरसिंह वर्मन प्रथम ने रथ मंदिर का निर्माण कांचीपुरम में करवाया था। रथ मंदिरों की संख्या सात है, तो ये हो जाएगा Pallava, option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा और फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए प्रैक्टिस सेट और सात test series, mock test series मैंने आपके लिए करवाया है। साइंस का अलग सीरीज हम लोग चला रहे हैं, तो सभी वीडियोस को देख लीजिएगा। मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है bihar fireman exam 2022 के नाम से। देखिए प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? तो देखिए प्रथम विश्व युद्ध जो है यह हुआ था कब? तो 1914 में स्टार्ट हुआ था और यह चला था 1918 तक। ऑस्ट्रिया के राजकुमार जो थे फर्डिनेंड, उनकी सेराजेवो, बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में हत्या की गई थी। यही जो था तत्कालीन कारण बना था प्रथम विश्व युद्ध का। निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित नहीं है? तो इसमें से बालाथल नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी सभी हैं, लोथल है, रोपड़ है और कालीबंगा है, बालाथल नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि शिकागो में अठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म संसद में किसने भाग लिया था? तो ये स्वामी विवेकानंद ने लिया था। देखिए विवेकानंद जी अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में विश्व धर्म संसद में हिस्सा लिया था, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन जो है यह कहा जाता है समुद्रगुप्त को। ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। समुद्रगुप्त को धर्म की प्राचीर भी कहा जाता है। ठीक है, पूछा जाए अगर धर्म की प्राचीर किस गुप्त शासक को कहा जाता है तो समुद्रगुप्त को। उसके बाद देखिएगा कि कल्चरल रिवॉल्यूशन के समय कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के प्रमुख कौन थे? सांस्कृतिक क्रांति इसको कहा जाता है, कल्चरल रिवॉल्यूशन। ठीक है, उस समय कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के प्रमुख जो थे ये कौन थे? माओ जेडोंग थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये जो क्रांति थी सांस्कृतिक क्रांति यानी कि कल्चरल रिवॉल्यूशन, यह 1966 से लेकर के 1976 तक चली थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीपुल्स वार ग्रुप संबंधित है। तो पीपुल वार ग्रुप जो है यह नक्सलवाद से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि जापान में रक्तहीन क्रांति या मेजी पुनः स्थापना किस वर्ष में हुआ था? तो याद रखेंगे जापान में रक्तहीन क्रांति जो है यह अठारह सौ अड़सठ एडी में हुआ था। उसके बाद देखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ कब अस्तित्व में आया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क में है। और देखिए फ्रेंड्स यह अस्तित्व में आया था कब? तो 24 अक्टूबर 1945 को। Option number D right answer हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सम्राट जेम्स प्रथम का राजदूत बनकर के सर थॉमस रो किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो फ्रेंड्स ये आया था जहांगीर के दरबार में। ठीक है, जहांगीर के दरबार में थॉमस रो आया था, कैप्टन हॉकिंस भी आया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्न में से कौन से ग्रंथ वैदिक साहित्य का हिस्सा नहीं है? तो इसमें से देखिए वेदांग जो हो जाएगा यह वैदिक साहित्य का हिस्सा नहीं है, बाकी ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद जो है यह वैदिक ग्रंथ के हिस्सा है।
उसके बाद देखिए बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुआ था? तो यह देवघर जिले के रोहिणी से। तो right answer option number B इसका सही आंसर हो जाएगा। कालाशोक कौन से वंश के थे? कालाशोक के समय द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था वैशाली में, और कालाशोक जो थे फ्रेंड्स यह शिशुनाग वंश के थे। राइट आंसर हो जाएगा शिशुनाग वंश। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सिराजुद्दौला और ब्रिटिश के बीच प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। इसमें ब्रिटिश सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो रॉबर्ट क्लाइव कर रहा था। इसमें नवाब सिराजुद्दौला की हार हो गई थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन था और पलासी जो है यह कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में है। ठीक है फ्रेंड्स, गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त था। ठीक है, श्रीगुप्त था, ध्यान रखेंगे। चलिए, और चंद्रगुप्त प्रथम जो था, चंद्रगुप्त प्रथम, वह गुप्त वंश का पहला शक्तिशाली शासक था, चंद्रगुप्त प्रथम, और संस्थापक श्रीगुप्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि गोवा में पहला शासन किसका था? तो फ्रेंड्स यह पुर्तगालियों का था। ठीक है, पुर्तगालियों को गोवा से कब मुक्त कराया गया था? तो 1961 में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि किस काल या युग में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे? तो यह पाए गए थे पूरा पाषाण काल में, पूरा पाषाण काल में। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कौन सी कला ग्रीको बौद्ध कला के नाम से भी जानी जाती है। लास्ट में आप सभी लोग अपना अपना स्कोर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, कि कितने प्रश्नों का उत्तर आपने सही सही दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो ग्रीको बौद्ध कला जो है यह किस नाम से जानी जाती है? तो गांधार कला के नाम से। मथुरा कला और गांधार कला, इन दोनों का विकास जो है सर्वाधिक विकास इनका कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। उसके बाद देखिएगा कि अवध में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? तो अवध में किसानों का नेतृत्व बाबा रामचंद्र ने किया था। शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स यह सासाराम में है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि जुलाई 1968 में गेहूं क्रांति नामक एक विशेष डाक टिकट किसने जारी किया था? तो देखिए 1968 में गेहूं क्रांति नामक एक विशेष डाक टिकट जो है यह प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने इसको जारी किया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि गुरु गोविंद सिंह जी की जन्मभूमि है, तो गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म जो है सोलह सौ छियासठ में पटना में हुआ था। तो पाटलिपुत्र पटना सिखों के ये दसवें गुरु थे और फ्रेंड्स 1699 में इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे। इनको जो है एशिया का ज्योतिपुंज, एशिया का ज्योतिपुंज या फिर अंग्रेजी में कहिए तो लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि आर्यभट्ट एक महान क्या थे? तो आर्यभट्ट एक महान खगोल शास्त्री एवं गणितज्ञ थे। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आर्यभट्ट जो थे यह चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आर्यभट्ट, कालिदास, धन्वंतरी, वराहमिहिर ये सभी रहते थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि दास कैपिटल पुस्तक का लेखक, दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो मैंने आपको बताया कि कार्ल मार्क्स की रचना है। उसके बाद देखिएगा कि 1917 ईस्वी में कौन देश प्रथम विश्व युद्ध से अलग हो गया था? तो 1917 में अलग हो गया था रसिया। ठीक है, कारण था क्या कि रूस में इसका काफ़ी विरोध हो रहा था, इसी इसी के कारण रूस जो है यह 1917 में प्रथम विश्व युद्ध से अलग हो गया था। उसके बाद देखिए वर्साय की संधि से सर्वाधिक क्षति किस देश को हुई थी? वर्साय की जो संधि है यह मित्र राष्ट्र और जर्मनी के बीच में 28 जून 1919 को हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, 28 जून 1919 को, और इसमें सबसे ज़्यादा क्षति जर्मनी को हुई थी। Option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था, यानी अगर दूसरे शब्दों में कहें तो काम के अधिकार को संवैधानिक अधिकार का रूप सबसे पहले कहाँ मिला था? तो फ्रेंड्स यह मिला था रूस में। ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अक्टूबर 1917 की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? बोल्शेविक क्रांति कहाँ हुई थी? रूस में हुई थी, लेनिन ने किया था। ठीक है, 1917 में हुआ था बोल्शेविक क्रांति। अगला प्रश्न देखिएगा कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को निर्वासित किया गया। देखिए ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया है। ठीक है, इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने इसको कवर किया था, तो ये हो जाएगा रंगून में। उसके बाद देखिएगा कि भारत में मुगल शासकों का निम्नलिखित में से कौन सा अवरोही क्रम सही है, यानी कि सबसे पहले, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद। देखिए सबसे पहले बाबर, बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, शाहजहां, फिर औरंगजेब। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि राज्य अपहरण नीति यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की शुरुआत किसने की थी? तो देखिए यह शुरुआत जो है डलहौजी के द्वारा किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके तहत यानी कि राज्य अपहरण नीति, हड़प नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत 1848 में सबसे पहले सतारा को ब्रिटिश राज्य में मिलाया गया था। वुड डिस्पैच जो है ये भी पूछा जाता है, यह शिक्षा संबंधी सुधार के लिए लागू किया गया था और यह डलहौजी के समय में ही इसको लागू किया गया था। लॉर्ड डलहौजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थान लोथल निम्नलिखित में से किस राज्य में है? अभी मैंने आपको बताया कि यह लोथल गुजरात में है। यह एक डॉकयार्ड था, सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह था, भोगवा नदी के तट पर स्थित है। किस अंग्रेज ने पहली बार भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो फ्रेंड्स यह किया था चार्ल्स विल्किंस ने। Option number B right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्न में से किस भारतीय शासक ने आधुनिक तर्ज पर विश्व में अपना दूतावास खोला था? तो यह शासक जो था इसका नाम है टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान को शेरे मैसूर कहा जाता है। ठीक है, शेरे मैसूर के नाम से इसको जाना जाता है। इसकी राजधानी श्रीरंगपट्टनम थी और यह चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में मारा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हड़प्पा कालीन सभ्यता का विशाल कोठार यानी कि अनाज संग्रह स्थल कहाँ से मिला है? तो फ्रेंड्स यह मोहनजोदड़ो से मिला है। विशाल स्नानागार और विशाल अन्नागार, ठीक है, ये दोनों मोहनजोदड़ो से मिले हैं। उसके बाद देखिएगा कि किस गवर्नर जनरल ने अपने को बंगाल का शेर कहा था। तो बंगाल का शेर जो है ये किसने कहा था फ्रेंड्स? यह कहा था लॉर्ड वेलेजली ने। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए हर्षवर्धन के समय किस चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की थी? तो यह चीनी यात्री हेन स्वयं था। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भारत का वायसराय कौन था? तो ये लॉर्ड लिनलिथगो था। 1936 से लेकर के 1943 तक इसका कार्यकाल था। क्रिप्स मिशन 1942 में इसी के समय भारत आया था, तो ये लॉर्ड लिनलिथगो हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू कितनी बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो देखिए ये तीन बार बने थे, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में, 1936 में लखनऊ अधिवेशन में, 1937 के फैजपुर अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने किया था, तो तीन बार हो जाएगा। उसके बाद देखिए बौद्ध साहित्य लिखा गया था, तो बौद्ध साहित्य जो है यह पाली में लिखा गया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। जैन साहित्य पूछेगा तो प्राकृत हो जाएगा, अर्धमागधी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एलिफेंटा में चट्टान काटकर बनवाए गए प्रसिद्ध मंदिर निम्न में से संबंधित है, तो यह संबंधित किससे है, किस राजवंश से है? तो यह राष्ट्रकूट वंश से है। देखिए राष्ट्रकूट वंश का शासक जो कृष्ण प्रथम था, कृष्ण प्रथम, इसने एलोरा के प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि बाणभट्ट किसके दरबार में रहते थे? तो बाणभट्ट जो थे यह किसके, हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, और हर्षचरित की रचना इन्होंने किया था बाणभट्ट। उसके बाद रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शी, इसकी रचना किसने किया है? तो इसकी रचना हर्षवर्धन ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ बयासी में मैडम ब्लावत्स्की और कर्नल अल्काट के द्वारा की गई थी। कर्नल अल्काट, इनका भी नाम आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, गद्दर पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो गद्दर पार्टी की स्थापना जो है यह 1913 में लाला हरदयाल के नेतृत्व में सैन फ्रांसिस्को में, यहाँ आप यूएस से बना लीजिए, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। ऑप्शन नंबर इसका सी बना लीजिएगा सही आंसर। इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? सोहन सिंह भाखना थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि राजा राम मोहन राय द्वारा चलाया गया सुधार आंदोलन कौन था? तो फ्रेंड्स यह राजा राम मोहन राय आर्य समाज, सॉरी ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में किया था। आर्य समाज की स्थापना 1875 में दयानंद सरस्वती जी ने किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अलाई दरवाजा किसके शासनकाल में बना था? अलाई दरवाजा और सीरी का किला, ठीक है, इसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गुप्त काल के प्रसिद्ध गणितज्ञ कौन थे? तो ये वराह मिहिर थे। Option number C right answer हो जाएगा।
उसके बाद देखिएगा कि America, Canada, Denmark, Britain, पुर्तगाल, फ्रांस, बेल्जियम, हॉलैंड, लग्जमबर्ग, तुर्की और ग्रीस ने एक सैनिक संधि की जिसे कहा जाता है, तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है नाटो। अब देखिए नाटो आजकल काफ़ी चर्चा में है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन उन्नीस सौ उनचास में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर बेल्जियम के ब्रुसेल्स शहर में है, बेल्जियम के ब्रुसेल्स शहर में है नाटो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बोस्टन बंदरगाह पर 340 चाय के बॉक्सों को समुद्र में फेंका गया, इस घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है बोस्टन टी पार्टी के नाम से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी ने भारतवर्ष में पहला सत्याग्रह कहाँ प्रारंभ किया था? तो 1917 में इन्होंने चंपारण में, भारत में इन्होंने पहला सत्याग्रह किया था। अगर भारत न लगाया जाता, पूछता जी इन्होंने पहला सत्याग्रह कहाँ किया था, तो पहला सत्याग्रह इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में किया था, ठीक है, साउथ अफ्रीका में। भारत में जब लगा देगा तो चंपारण में 1917 में। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1 अगस्त 1920 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था, तो यह कब बना था? तो देखिए पूर्वी पाकिस्तान अब बांग्लादेश कहलाता है 26 मार्च 1971 को। राजधानी इसकी ढाका थी, ढाका अभी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि प्रागैतिहासिक काल का अर्थ क्या है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा कि वह समय जिसका कोई ऐतिहासिक लिखित ब्यौरा ना उपलब्ध हो। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम थे। 1885 में इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। पहला अधिवेशन कांग्रेस का बम्बई में हुआ था डब्ल्यू सी बनर्जी की अध्यक्षता में, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत की स्वतंत्रता के बाद निम्न में से कौन भारतीय गवर्नर जनरल बना था? स्वतंत्रता के बाद बना था कौन? भारतीय गवर्नर जनरल, तो ये राजगोपालाचारी बने थे। स्वतंत्रता के बाद पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन था। भारतीय जब लगा देगा तो सी राजगोपालाचारी हो जाएगा। गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना से कौन नहीं जुड़ा है? तो इसमें से देखिए बेनजीर भुट्टो नहीं जुड़ी हैं, बाकी नेहरू, मार्शल टीटो और कर्नल नसीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री ग्रैनविले ने स्टाम्प एक्ट किस वर्ष पारित किया था? देखिए 1765 में ग्रेट ब्रिटेन की संसद के द्वारा अमेरिका में ब्रिटिश उपनिवेशों पर प्रत्यक्ष कर लगाया गया था। किस एक्ट के तहत? तो स्टाम्प एक्ट के तहत। तो राइट आंसर इसका 1765 हो जाएगा। उसके बाद देखिए रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? तो रॉलेट एक्ट पारित जो हुआ था यह पारित हुआ था 26 जनवरी 1919 को, ठीक है, और यह लागू हुआ था 19 मार्च 1919 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि राजा राममोहन राय ने किस सामाजिक बुराई का खत्म करने के लिए संघर्ष किया था? तो ये सती प्रथा हो जाएगा, ठीक है। अठारह में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने इसको जो अवैध घोषित किया था।
उसके बाद देखिए अंग्रेजी सरकार द्वारा किस ईस्वी में सूती वस्त्रों पर आयात हटा लिया गया था? तो ये अठारह सौ इक्यासी में। अगला क्वेश्चन है हमारा कि मगध राज की प्राचीनतम राजधानी, तो राजगृह या फिर कह लीजिए गिरिव्रज, ठीक है, दोनों याद रखेंगे, राजगृह या गिरिव्रज राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो फ्रेंड्स यहाँ मेरठ से हुई थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पदार्पण कब हुआ था? तो सन 1600 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर इसका हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1980 में हुई थी। इसके संस्थापक अटल बिहारी वाजपेयी थे और इसके संस्थापक अध्यक्ष भी अटल बिहारी वाजपेयी ही थे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत में संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? तो यह जयप्रकाश नारायण ने किया था। उसके बाद देखिए सविनय आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो यह 1930 में, ठीक है, अभी मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन में बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने किस क्षेत्र में सहयोग दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका महिला सशक्तिकरण, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए इनमें से कौन सा उपनाम सीमांत गांधी का था? किसका उपनाम सीमांत गांधी का था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी यानी कि फ्रंटियर गांधी कहा जाता था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत में भूदान ग्रामदान आंदोलन किसने आरंभ किया था? तो भूदान ग्रामदान आंदोलन आचार्य विनोबा भावे ने किया था। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी ने कौन सी पत्रिका शुरू की थी? तो इसमें से इनका पत्रिका हो जाएगा Harijan. Option number C right answer हो जाएगा हरिजन, यंग इंडिया, नवजीवन, हिंद स्वराज, ये सभी जो थे महात्मा गांधी के ही थे। उसके बाद देखिएगा कि किस घटना को द्वितीय विश्व युद्ध का ड्रेस रिहर्सल कहा जाता है? तो यह स्पेन का गृह युद्ध जो है इसी को कहा जाता है दूसरे विश्व युद्ध का ड्रेस रिहर्सल। उसके बाद देखिएगा कि स्वराज पार्टी का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ये 1923 में इलाहाबाद में ही हुआ था। ठीक है, इसकी स्थापना भी 1923 में इलाहाबाद में चितरंजन दास, सी आर दास यानी कि चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन का नारा दिया था? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए राइट आंसर जो हो जाएगा फ्रेंड्स, ये आपका असहयोग आंदोलन का नारा इन्होंने खिलाफत आंदोलन के दौरान दिया था। ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रतिनिधि नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिणाम है? तो यह परिणाम किस घटना का है? तो यह स्टाम्प एक्ट, जो कि कब लागू किया गया था? तो 1765 में स्टाम्प एक्ट को लागू किया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो फ्रेंड्स यह 1919 में हुआ था। कहाँ हुआ था पूछा गया है, तो अमृतसर में। याद रखेंगे 13 अप्रैल 1919, डेट सहित याद रखना है, अमृतसर हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि भारत में दलविहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? तो ये किया था आपका जयप्रकाश नारायण जी ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत के किस प्रधानमंत्री ने श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजी थी? तो ये भेजा था राजीव गांधी जी ने। Option number C right answer हो जाएगा। फ्रांस में आतंकवाद का राज्य किसके शासनकाल को कहते हैं? तो यह किसको कहते हैं? लुई चौदहवां। लुई चौदहवां देखिए यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। इसने कहा था कि मैं ही राज्य हूँ और मेरे शब्द ही कानून है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर होने वाला वर्ष, तो ये 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था, ठीक है। तो 1931 राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो 9 जनवरी 1915 को, ठीक है। और इसी कारण 9 जनवरी को प्रत्येक वर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। उसके बाद देखिए सही सुमिलित करना है इसमें से, बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो सही सुमिलित है वो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 1925 में डॉक्टर हेडगेवार ने किया था, ठीक है। गांधी युग जो है यह 1915 से 1948 माना जाता है। मोपला विद्रोह 1921-22 में हुआ था। ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 में किसने किया था? तो एन एम जोशी ने किया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही सुमिलित है। उसके बाद देखिएगा कि औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात किस नेता के नेतृत्व में जाट काफ़ी शक्तिशाली हुए? तो ये हो गए थे चूड़ामन के नेतृत्व में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है, इसका आंसर जरा आप कमेंट करके बता दीजिए तुरंत, इसको अभी कमेंट कीजिए, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ किसको कहा जाता है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि होम रूल लीग आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो होम रूल लीग आंदोलन जो है यह किसने किया था? तो मद्रास में किया था एनी बेसेंट ने और पुणे में किया था बाल गंगाधर तिलक ने। तो राइट आंसर एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक हो जाएगा। चिपको आंदोलन आरंभ हुआ था तो ये उत्तराखंड में आरंभ हुआ था, ठीक है, उत्तराखंड में ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स। 1973 में चंडी प्रसाद भट्ट के नेतृत्व में, ठीक है, चंडी प्रसाद भट्ट ने इसको नेतृत्व, इसको शुरू किया था और इसका नेतृत्व सुंदरलाल बहुगुणा ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि चौदहवीं शताब्दी में मोरक्को के किस यात्री और इतिहासकार को न्याय व्यवस्थापक के रूप में दिल्ली दरबार के मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा स्वागत किया गया था? तो ये मोरक्को के या, यात्री था, इसका नाम था इब्ने बतूता। इसकी पुस्तक याद रखेंगे रहला है। और ये आया था किसके शासनकाल में? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, ठीक है। और इसको जो है काजी नियुक्त किया था तुगलक ने, यानी कि काजी जो होता था यह एक प्रकार का न्यायाधीश होता था, ठीक है। और अपना दूत बना करके इसने चीन भी भेजा था इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन में दी गई थी? तो ये बारदोली सत्याग्रह में दी गई थी, बारदोली आंदोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि I C S I C S की परीक्षा पास करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो फ्रेंड्स ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे।
लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा और जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? तो यह अब्राहम लिंकन का है। उसके बाद देखिएगा कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये गोपाल कृष्ण गोखले को। Option number D right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाख बख्श के नाम से किसे जाना जाता है? तो लाख बख्श के नाम से कुतुबुद्दीन ऐबक को। ठीक है, कलंदर के नाम से किसको जाना जाता है? तो कलंदर बाबर को कहा जाता है। बाबर ने को कलंदर की उपाधि दी गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि गुप्त वंश के हरास के पश्चात उत्तर भारत के बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था हर्षवर्धन ने। ठीक है, तो right answer option number C हो जाएगा, वर्धन वंश हो जाएगा इसका, वर्धन वंश। चलिए तो हर्षवर्धन हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित घटनाओं में से कौन सी घटना 1919 में घटी थी? तो 1919 में जो है इसमें से जालियांवाला बाग हत्याकांड। ठीक है फ्रेंड्स, बंगाल विभाजन 1905 में, स्थायी बंदोबस्त उन्नीस सौ तिरानवे में, सॉरी सत्रह सौ तिरानवे में, अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे में, बंगाल विभाजन 1905 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 1916 ईस्वी में मद्रास में स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो मैंने बताया था मद्रास में एनी बेसेंट हो जाएगा और पुणे में बाल गंगाधर तिलक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा 140 नंबर के कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बई में व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में संपन्न हुआ। उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो उस समय वायसराय जो था फ्रेंड्स ये कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। कौन था फ्रेंड्स? लॉर्ड डफरिन था। ठीक है फ्रेंड्स, और सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और इसकी अध्यक्षता किसने किया था अठारह सौ पचासी में? डब्ल्यू सी बनर्जी ने। अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने किया था, इसको भी ध्यान रखेंगे। नील दर्पण नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स इसको लिखा है किसने? तो दीनबंधु मित्र ने। टोटल 141 क्वेश्चन थे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा।